रतन नवल टाटा एक जाना माना नाम है आपको बता दे इस समूग की अस्थापना जमसेज जी टाटा ने की थे और उनके परिवार के पीडियों ने इसे आगे बढ़ाया रतन टाटा का जन्म 28 दिसंबर 1937 सिस्पी को हुआ था लेकिन अब आप सोच रहे होंगे कि हम इनकी बात कर क्यों रहे हैं आपको बता दे कि मुंबई में रहने वाले रतन टाटा भी रासी वर्स के हो चुके हैं लेकिन आज भी वो किसी जवान इंसान से कम नहीं अब यहाल ही में दिये गए इंटर्वियू में उन्हें बताया कि वो आज के समय में भी प्लेन और हिलिकॉप्टर उडाते हैं साथ के दसत के कारों को एकटा करना और उनके वारे में जानकारे हासिल करना उन्हें आज भी बहुत पसंद है इतना ही नई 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 टेक्नोलिजी के बारे में जानना उन्हें बहुत पसंद है अब बात करते हैं कि रतन टाटा आखिर रहते कहां है आपको बता दे कि मुंबई में रतन टाटा रहते है और मुंबई के अंदर वो कुलावा में रहते है और भगत पारक नामक जगा पर उनका घर है ये बताया जाता है कि उनका घर सी फेसिंग है जहां से समुन्दर की लहरे की ठंडी हवा उनके घर तक आती है रतन टाटा को सांती प्रिये इलाकों में रहना पेहत पसंद है और ये बताया जाता है कि वो हमेशा ही कुछ नाया करने की कोशिस करते रहते हैं ये जानकारी आप सबी को कैसी लगी चैट सेक्शन में जरूर बताये और ऐसी एमेजिंग वीडियो देखने के लिए चैनल को सस्क्राइब और वीडियो को लाइक करना ना भूले